दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे बच्चे इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं, है ना, कि सर SEBI ने अपना जो नोटिफिकेशन था आने वाला था उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। सर कल तो इसका डिटेल्ड वाला आ जाना चाहिए था लेकिन पोस्टपोन कर दिया गया। हमें ना बड़ा लो फील हो रहा है। आप आप में से काफ़ी सारे बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर हमें ना बड़े डिमोटिवेट हो गए एक तरह से। तो भाई ये सब क्यों है ना, आपको ये इन सब चीज़ों पर फोकस नहीं करना चाहिए, आपको ये ध्यान रखना चाहिए एक तरह से। देखो ये चीज़ें ना उन बच्चों के लिए थोड़ी सी मुश्किल रहेगी जिनका थोड़ा सा एज को लेकर थोड़ा सा मतलब कंसर्न बनेगा कि हो सकता है कि उनकी एज लिमिट उस तरह उस तरह की ना हो पाए जो जनरल कैंडिडेट्स हैं, है ना, तो उनको थोड़ी मुश्किल आ सकती है। अदरवाइज तो जो बच्चे हैं प्रिपरेशन दौर में या फिर जो बच्चे फ्रेशर्स हैं, बिगिनर्स हैं, उनके लिए तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि SEBI एक अच्छी बहुत अच्छी जॉब है दोस्तों। SEBI SEBI Grade A के तौर पर आप जब ज्वाइन करोगे तो सैलरी, पर्क्स, अलाउंसेस सब बेहतर है, बहुत बढ़िया है, है ना। I know कि देखो लास्ट मंथ में इसका जो है एक शॉर्ट नोटिफिकेशन आया था, उसके बाद में इन्होंने कहा था कि थर्टीन अप्रैल को इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन दोस्तों आ जाएगा। इसी के रिगार्डिंग ये वीडियो रहने वाला है आज का। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर जरूर क्लिक क्लिक कर ले ताकि जो भी अपकमिंग क्लासेस हो, वीडियोस हो, उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और किसी भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके मोबाइल फोन में Adda247 का जो एप्लीकेशन है ये होना जरूरी है, क्योंकि इस पर काफ़ी सारा फ्री कंटेंट मिलता है आपके एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। और दोस्तों एक रेफरल कोड है जो कि होता है वाई सेवन वन जीरो, जो कि वाई सात सौ दस है। इस रेफरल कोड को यूज़ करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट भी ले सकते हैं किसी भी पेड बैच में, राइट। तो इस बात का भी आप लोग अच्छे से ध्यान रखें। वाई सात सौ दस आपको यूज़ करना for maximum discount in any paid batch. So दोस्तों देखिए, SEBI ने नोटिफिकेशन अपना पोस्टपोन कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भाई it has now been decided to postpone the same due to the schedule of impending general election. तो जनरल इलेक्शन की वजह से उन्होंने अपना नोटिफिकेशन जो है डिटेल्ड वाला उसको पोस्टपोन कर दिया गया है, ठीक है। तो अभी एग्जामिनेशन थोड़ा सा लेट होगा, राइट। तो एग्जामिनेशन लेट होने का मतलब ये नहीं कि नहीं आएगा, है ना। और देखो ये काफ़ी टाइम मतलब ऐसा ऐसा फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था कि SEBI ने डिटेल्ड के लिए इतना ज़्यादा टाइम लिया, तो वो कहीं ना कहीं लग रहा था कि भाई आ, कुछ तो गड़बड़ है, मतलब कुछ तो पोस्टपोन होने वाला है, क्योंकि इलेक्शन तो होने थे ही तय, राइट। पर आपको ये पता चल गया कि SEBI में रिक्रूटमेंट्स है, है ना, वैकेंसीज है वहाँ पे, तो ये एग्जाम तो कंडक्ट कराएंगे एट एनी कॉस्ट, होगा एग्जामिनेशन तो होगा, तय है ये, है ना। थोड़ा लेट ज़रूर होगा। तो आप ये सोचो कि आपको एक टाइम मिल गया यार अपने आप को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए, आप अपनी जो भी कमियां हैं उनको दूर करने के लिए। लेकिन दोस्तों जो एज वाले बच्चे हैं, हो सकता है कि जो नया नोटिफिकेशन है उसमें हो सकता है हल्की फुल्की कुछ अपडेट्स हो, लेकिन वो तभी बता पाएंगे जब वो डिटेल्ड वाला नया नोटिफिकेशन हमें देखने को मिलेगा, है ना। तो पहले आप लोग ये ध्यान रखो कि आपको ये तो पता ही है कि तीन फेज का एग्जामिनेशन है। इस वीडियो को करने का मतलब ये था हमारा कि आपको थोड़ा अवेयर कर दें कि भैया ये एग्जाम इतना भी सिंपल नहीं है जितना आप सोच के बैठे हो, है ना। आपको अपने पूरे एफर्ट्स कर दे, लग, लगाने इसके अंदर, जिस अकॉर्डिंग आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे उसी अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाते चलेगा, <coughs> ठीक है। आपने अगर सोचा था कि तेरह को नोटिफिकेशन आ जाता, उसके बाद जिस रिदम में मेरी स्टडी चलना चाहिए थी, जिस रिदम में मेरी पढ़ाई चलना चाहिए थी, उसी रिदम में अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करते चलना, उस रिदम को बिल्कुल भी ब्रेक मत करिएगा, और देखिए उसके बाद में फिर उस रिदम में पढ़ाई करने के बाद में मान के चलो कि जो एक डेढ़ महीने के बाद आपका एग्जामिनेशन होता और उस एग्जाम के टाइम पे आप मॉक लगा कर देखो और ये देखो कि उस मॉक के अंदर मार्क्स कितने आ रहे हैं। तो कई सारे बच्चे क्या बोलेंगे, सर मुझे थोड़ा टाइम और मिल जाता ना तो मैं इस एग्जाम में और अच्छा कर सकता था। तो लो, भगवान ने आपकी ऑलरेडी सुन ली है ना, तो आपको और टाइम मिल रहा है इस एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है ना। तो दोस्तों तीन फेज का एग्जामिनेशन आपका, जिसके अंदर आपको पता होना चाहिए कि सर अगर पेपर वन फेज वन की अगर बात करें तो इसमें दो पेपर्स होते हैं और दोनों में आपको कट ऑफ निकालना बहुत ज़रूरी होता है और आपको एग्रीगेट कट ऑफ भी इसके अंदर निकालना पड़ेगा। वैसे अगर फेज टू की अगर बात कर ले तो इसके अंदर भी आपका दो पेपर होते हैं, पेपर वन पेपर टू, है ना। और डिस्क्रिप्टिव वाला जो पार्ट है ये बहुत सारे बच्चों के लिए पेन पॉइंट बना होता है। तो डिस्क्रिप्टिव के लिए आपको और मेहनत करने का टाइम मिल चुका दोस्त, जिसके अंदर आप स्पेलिंग मिस्टेक, ग्रामेटिकल मिस्टेक, किसी भी तरह की मिस्टेक ना करो, है ना। ये इस साल की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी एक तरह से देखा जाए तो कि आपको अच्छा खासा टाइम मिला है और इस एग्जाम की जो आ, मतलब चीज़ें हैं वो आपको अदर एग्जाम में भी काम आएगी यार। आईएफएससी का एग्जामिनेशन पैटर्न भी सिमिलर ही है, है ना, उसके अंदर भी काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स आपको सेम मिलने वाले हैं। उसके अलावा आरबीआई ग्रेड बी की बात कर लें, नाबार्ड की बात कर लें, है ना, तो ये सारे एग्जाम भी तो है ना, उनके लिए भी तो आपको पढ़ना ही है ना। तो जो आप पढ़ रहे हो उसको उसी रिदम में पढ़ते चलिए, उसी रिदम में अपने को अपनी स्टडी को आगे कंटिन्यू करना है, ठीक है। धीरे धीरे करके आगे बढ़ते चलोगे, है ना। आप लोग छोटे छोटे टारगेट ही सेट करते चलो और जो आपने टारगेट सेट करा उसी अकॉर्डिंग आप लोग आगे आगे बढ़ते चले कि किस टारगेट तक आपको सिलेबस अपना कंप्लीट करना है, ताकि आप लोग मल्टीपल टाइम्स रिवीजन कर पाओ चीज़ों का, है ना। तो हम लास्ट थिंग ये बोलेंगे कि स्टिक टू your schedule, जो भी आपने शेड्यूल बनाना उस पर स्टिक रहो, उसको फॉलो करना है, दैट्स इट. उसको इधर भी मतलब थोड़ा भी इधर उधर नहीं करना है कि थोड़ा आप रिलैक्स हो गए कि चलो ठीक है सर अब तो पोस्टपोन हो गया ना एग्जाम, अब अपन रिलैक्स करते हैं, जब आएगा तो वा, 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 वापस से पेक पकड़ते हैं। क्योंकि देखो ये चीज़ देखी गई है और ये फैक्ट भी है कि जब इंसान पर प्रेशर पड़ता है ना तो प्रेशर में वो कितना ही कितना ही काम कर लेगा। और एक होता है कंफर्ट जोन वाला मामला, है ना, कंफर्ट जोन में चलेगा तो फिर उससे कुछ काम नहीं होता है। कई कई बार देखा होगा आप लोगों ने इंसानों को, वो पंद्रह घंटे सोलह घंटे भी होते हैं लोग जो किसी किसी दिन मतलब किसी किसी टाइम पर पंद्रह घंटे सोलह घंटे भी डट के काम कर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल थकान नहीं होती उनको। और कभी कभी ऐसा होता है एक दो घंटे काम किया और उसमें उनका हालत ख़राब हो गई कि यार अब मैं तो बहुत थक थक, थक गया हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें इम्पेक्ट ज़रूर डालती है, लेकिन हमें अपने एग्जाम जो शेड्यूल है उस पर स्टिक रहना है और धीरे धीरे करके उसको आगे बढ़ाते चलना, उस पर और बेहतर काम करना है और अच्छे से चीज़ों को निखारने की ज़रूरत है अपने को। क्योंकि इंटरव्यू के लिए भी आप लोग थोड़ा थोड़ा प्रिपेयर कर सकते हो, डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो, है ना। फेज टू के लिए जो पेपर टू है आपका उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर कर, प्रिपरेशन कर सकते हो और डीप अंडरस्टैंडिंग के साथ चीज़ों को मतलब पढ़ सकते हो, ताकि गलती होने के चांसेस जीरो के बराबर हो जाए, है ना। मतलब जितने कम हो सके अपनी गलती होने के चांसेस उतने अपने को कम रखने हैं इसके अंदर, ठीक है। तो जो भी दोस्तों आपको टाइम मिला है उसको प्रॉपर में यूटिलाइज करिए, है ना। बिल्कुल भी चीज़ों इधर उधर की बातें अपने दिमाग में ना लेकर आइए, है ना। उनसे जितना दूर रहोगे उतना ज़्यादा बेटर है। नेगेटिविटी ना लाने दो, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते चलो। जो आपको टाइम ड्यूरेशन मिला है उसको एक प्रॉपर वे में इफेक्टिवनेस के साथ में उसको यूज़ करो, उसको प्रॉपर यूटिलाइज करो, उसको वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि हमेशा एक बात कही गई है कि ज़िंदगी और लाइफ मौके कम और धोखे ज़्यादा देती है। तो ये जो मौका मिला ना, इसको अच्छे से मतलब इसको भुनाइए अच्छे से, है ना, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बाकी फिर आपकी प्रिपरेशन को लेकर अगर बात आती है तो हमेशा आपके पास हमने कहा कि दो ऑप्शंस होते ही हैं कि सेल्फ कर रहे हो तो अच्छी बात है, या फिर किसी पेड बैच के साथ कर लीजिए। सेल्फ प्रिपरेशन के साथ आपको टेस्ट सीरीज की जरूरत जरूर पड़ेगी, तो टेस्ट सीरीज जरूर ले लीजिएगा। Adda247 की टेस्ट सीरीज बेस्ट है। उसके साथ साथ अगर आपको लग रहा है कि मुझे पेड बैच की जरूरत है सर, है ना, सेल्फ स्टडी से नहीं हो रहा है, अभी टाइम ड्यूरेशन अपना मिला है मुझे, तो इस टाइम में तो मैं पेड बैच भी कंप्लीट कर लूँगा। तो दोस्तों आप लोग के लिए ऑप्शन बन जाता है बैंक महापेक प्लस। क्लियर? अगर लेना चाहे तो ये आपकी चॉइस है, हाँ, लेना चाहना लेना चाहे तो पहले अच्छे से रिसर्च करो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। वैसे हम बता दें कि इसके अंदर आपको live classes, video classes, test series, e books, उसके अलावा स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की क्लासेस, फेज वन की प्रिपरेशन, फेज टू की प्रिपरेशन, इंटरव्यू की प्रिपरेशन, बैंकिंग के सारे एग्जामिनेशंस, है ना, चाहे S B O, I B P S P O, clerk, जो जितने भी एग्जाम है, है ना, और Regulatory Bodies का सारा एग्जाम जिसके अंदर NABARD, SEBI, I F S C, I R D A, R B I grade B, उन सबकी प्रिपरेशन आपकी कराई जाएगी इसके अंदर, है ना, सब कुछ मिलेगा दोस्तों इसके अंदर। तो रेफरल कोड आपको यूज करना है वाई सात सौ दस फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। तो अगर आप इस रेफरल कोड को यूज करके इसको परचेस करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके आप कोर्सेज पर एनरोल कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले सेशन में, है ना। तो बस अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करते चलिए, बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं रखना अपने आप को। Okay, thank you so much, all the best.